नमस्कार शिक्षार्थियों, मुक्त बेसिक शिक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत गणित स्तर क पे दो अंकों का बिना हासिल का जोड़ करना सीखेंगे। दो अंकों की संख्या, कोई भी संख्या जब दो अंकों की होती है तो उसे हम इकाई और दहाई के रूप में लिखते हैं, या संक्षिप्त पे इसे इकाई और दहाई के रूप में लिखा जाता है। दो अंकों की संख्या, माना पहली संख्या बारह है और दूसरी संख्या तेरह है। इन दो संख्याओं को आपस में जोड़ना है। तो पहली संख्या पे जो इकाई का अंक है वह दो है और दहाई का अंक एक है। दूसरी संख्या पे इकाई का अंक तीन है और दहाई का अंक एक है। इन दोनों को आपस में जोड़ना है। जब हम दो अंकों की संख्या को जोड़ते हैं तो इकाई के नीचे इकाई वाले अंक को लिखा जाता है। तो पहली वाली संख्या पे जो इकाई का अंक है वह दो है और दूसरी संख्या पे इकाई का अंक तीन है, तो दो के नीचे तीन लिखा जाएगा। उसी प्रकार दहाई के अंक के नीचे दहाई के अंक को लिखा जाता है। तो पहली संख्या पे जो दहाई का अंक है वह एक है और दूसरी संख्या पे दहाई का अंक एक है। इन दोनों को आपस में जोड़ना है। जोड़ने के लिए हम एक चिन्ह का प्रयोग करते हैं, वह यह है। तो पहले हमने जोड़ना है दो पे तीन। हम पहली वाली विधि का प्रयोग करेंगे जिस पे दो, इसे इस प्रकार देख सकते हैं, एक और दो, दो पे तीन को जोड़ना है।
एक, दो, तीन। दो से जब तीन संख्या आगे की ओर को बढ़ते हैं तो तीन, चार और पाँच। तो दो और तीन को जोड़ने से हमें पाँच प्राप्त हो रहा है। उसी प्रकार एक धन एक, एक और एक, इन दोनों को जब आपस में मिलाया जाएगा तो एक के बाद दूसरी संख्या, तो एक और एक को जब आपस में जोड़ते हैं तो दो प्राप्त होता है। तो दो संख्याएं बारह और तेरह, इन दोनों को जोड़ने पर जो संख्या प्राप्त हो रही है वह पच्चीस है। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है, बारह धन तेरह बराबर पच्चीस। एक दूसरे उदाहरण के द्वारा दो अंकों की संख्या बिना हासिल के जोड़ के जानना जाते हैं। एक संख्या लेते हैं, माना पहली संख्या पच्चीस है और दूसरी संख्या बाईस है। इन दोनों को जोड़ना है तो नियम के अनुसार इकाई के अंक के नीचे इकाई का अंक रखा जाता है। तो पाँच के नीचे दो, ये दोनों इकाई के अंक को व्यक्त कर रहे हैं। और दहाई का अंक, पहली संख्या पे जो दहाई का अंक है वह दो है और दूसरी संख्या में भी दहाई का अंक दो है। इन दोनों को जोड़ना है और जोड़ने के लिए हम धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जोड़ने के बाद जो राशि प्राप्त आएगी उसे बराबर के चिन्ह के साथ, ये बराबर का चिन्ह है, इसके अंदर लिखा जाता है। तो पहली जो संख्या है इकाई वह पाँच है, तो हम पाँच पे दो को जोड़ेंगे। तो यहाँ देखते हैं पाँच, इसे इस प्रकार देख सकते हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पाँच पे हमने दो को जोड़ना है तो दूसरी संख्या हमारे पास दो है, इसे इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं, एक, दो। तो पाँच से दो कदम आगे की ओर को बढ़ने पे, पाँच के बाद दो कदम आगे की ओर को, छः और सात। तो पाँच में जब दो को जोड़ा जाएगा तो हमें सात मिलता है। तो पाँच धन दो बराबर सात। उसी प्रकार जब हम दो पे दो को जोड़ेंगे, दो, एक और एक, इस पे हमने दो को जोड़ना है, दो धन दो, एक और एक करके, ये चिन्ह है, हम किसी भी चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं। हम यहाँ पर को व्यक्त कर रहे हैं कि ये एक और एक इनसे मिलके बना हुआ है। तो दो से दो कदम आगे की ओर को जाने पे, दो संख्याएं आगे की ओर को बढ़ने पे दो, तीन, चार, तो दो पे दो जोड़ने पे हमें चार प्राप्त होता है। तो दो धन दो बराबर चार। तो हमें यहाँ पर कोई ये प्राप्त हुआ, जब हमने 25 पे 22 को जोड़ा तो हमें जो उत्तर मिला वह सैतालीस है। इस 25 जमा 22 को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, 25 प्लस 22 बराबर सैतालीस। अब एक उदाहरण और देखते हैं, जब हम किसी दो अंकों की संख्या पे शून्य को जोड़ते हैं तो उस संख्या पे क्या परिवर्तन आता है। दो अंकों की संख्या धन शून्य, हमें यह मालूम है एक अंक की संख्या पे जब शून्य को जोड़ा जाता है तो उस संख्या पे कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। तो इस प्रकार जब दो अंकों की संख्या, माना कोई दो अंक की संख्या 35 है, इस पे शून्य को जोड़ना है, जोड़ना, जोड़ने के लिए हम धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं। शून्य को जोड़ना है, इससे पहले हमें यह मालूम है कि इकाई के अंक के नीचे इकाई के अंक को लिखा जाता है, तो जो शून्य है उसे हम पाँच के नीचे लिखेंगे। तो इन दोनों को जोड़ें, यहीं पर को अगर हम इस शून्य को तीन के नीचे लिख दें, पैंतीस पे हम शून्य को जोड़ रहे हैं, तो यह जो तरीका है पैंतीस को शून्य के साथ जोड़ रहे हैं, परंतु जो शून्य की स्थिति है वह दहाई के अंक के नीचे है, इसलिए यह लिखने का जो तरीका है वह गलत है। हम इकाई के अंक के नीचे इकाई के अंक को लिख के जोड़ते हैं। तो पाँच पे जब शून्य को जोड़ा जाएगा, जब भी किसी एक अंक की संख्या पे शून्य को जोड़ा जाता है तो वही संख्या प्राप्त होती है जिस संख्या पे शून्य को जोड़ा गया। पाँच धन शून्य बराबर पाँच। दहाई के अंक पे देखें तो दहाई के अंक तीन, तीन के साथ जब कोई भी संख्या जोड़ी नहीं जा रही है तो वही संख्या ऊपर से नीचे पे परिवर्तित हो जाती है, पहुंचा दी जाती है। तो तीन को हम यहाँ पर को दोबारा लिख देंगे, तो हमें ये मिला पैंतीस धन शून्य बराबर पैंतीस। तो हम यह कह सकते हैं कि दो अंकों की संख्या पे जब शून्य को जोड़ा जाता है तो वही संख्या हमें प्राप्त हो रही है। अब एक और उदाहरण देखते हैं जहां पर को हम दो अंकों की संख्या का प्रयोग करेंगे, लेकिन उस संख्या का जो इकाई का अंक होगा वह शून्य होगा और दहाई का अंक एक से लेके नौ तक कोई भी संख्या हो सकती है। माना पहली संख्या पैंतालीस और दूसरी संख्या तीस। इकाई के अंक के नीचे इकाई का अंक, दहाई के अंक के नीचे दहाई का अंक। ये इकाई का अंक और ये दहाई का अंक। इन दोनों को जोड़ना है तो जोड़ने के लिए जो चिन्ह प्रयोग किया जाता है वह धन का चिन्ह है और इसे दूसरी वाली संख्या के बाईं ओर पे लिखा जाता है। अब हम इन दो संख्याओं को जोड़ेंगे। यह बराबर का चिन्ह है, इसे हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, पैंतालीस धन तीस बराबर। अब पहले इकाई के अंक को जोड़ा जाएगा। पाँच पे शून्य को जोड़ना है तो पाँच पे जब शून्य जोड़ा जाएगा वही संख्या प्राप्त होगी जो संख्या शून्य के साथ जोड़ी जा रही है। तो पाँच धन शून्य बराबर पाँच। दहाई का अंक जोड़ते, दहाई का अंक है चार, एक, दो, तीन, चार, और दूसरी संख्या है तीन, एक, दो, तीन। जब चार से तीन संख्या आगे की ओर को जाते हैं, पाँच, छः, सात, तो हमें सात प्राप्त होता है। तो चार धन तीन सात। तो पैंतालीस में जब तीस को जोड़ा जा रहा है तो हमें पिझहत्तर मिल रहा है। तो पैंतालीस धन तीस बराबर पिझहत्तर। तो शिक्षार्थियों, आज हमने दो अंकों की संख्या बिना हासिल के जोड़ना सीखा। इसकी अगली कक्षा पे हम दो अंकों की संख्या हासिल के साथ जोड़ना सीखेंगे। धन्यवाद।